नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपका कोई भी नंबर आ, किसी और नंबर पे फॉरवर्ड हो रखा है, कॉल वगैरह सारी फॉरवर्ड हो जाती है किसी और नंबर पे, तो इसको आप कैसे हटा सकते हैं, कॉल फॉरवर्डिंग कैसे हटा सकते हैं। तो इसके लिए आप चले जाएंगे डायलर पे और इसके बाद आप चले जाएंगे थ्री डॉट पे और सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे कॉलिंग अकाउंट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो सिम का कॉल फॉरवर्ड है वो सिम सेलेक्ट कर लेंगे, सिम वन या सिम टू, बारी बारी से चेक कर लेंगे या फिर पता है तो आप क्लिक कर लेंगे। इसके बाद कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो वॉइस कॉल मैंने फॉरवर्ड करी हुई है तो वॉइस कॉल पे मैं क्लिक करूँगी। अगर आपका वीडियो कॉल है तो वीडियो कॉल पे क्लिक कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको यहाँ पे नंबर शो हो रहा है एक, जिसकी कॉल आपकी फॉरवर्ड हो रखी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने, अगर आपकी कंपनी का नंबर है तो कंपनी का नंबर यहाँ से टर्न ऑफ कर लेंगे, अगर कंपनी के नंबर पे आपने अपना नंबर सेट कर रखा है तो, क्योंकि अनरीचेबल जाता है तो ज़्यादातर लोग अनरीचेबल वाले कंडीशन में अपना नंबर डाल देते हैं कि दूसरे नंबर पे कॉल जाए मेरी। तो यहाँ पे अगर आपका कोई नंबर फॉरवर्ड हो रखा है, आपको पता है, तो उसको आप यहाँ पे ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे, टर्न ऑफ पे क्लिक कर लेंगे और वेट कर लेंगे। तो इस टाइप से ऑप्शन आएगा। अगर कोई एरर बताता है तो उसको ओके कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे पूरी तरह कॉल फॉरवर्ड नहीं हटता है। आपका अनरीचेबल वाले ऑप्शन पे कंपनी का नंबर जो है वो आता ही आता है, कंपनी का नंबर आप नहीं हटा सकते, इस वजह से एरर बताता है, ठीक है। तो आपका नंबर तो यहाँ पे हट गया है, अब आपको क्या मतलब है कि कंपनी का नंबर है कि क्या नंबर है, ठीक है। तो ताकि आपका यहाँ पे मैसेज रिसीव हो जब आपका फ़ोन अनरीचेबल जाता है, तो होता है ना, you have one miss call, you have two miss call, इस टाइप से मैसेज दिखाता है। तो इस टाइप से ये सेटिंग आप कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।